हेलो स्टूडेंट्स आशा है आप सभी अच्छे होंगे आज हम एक और प्रोटीन डेटाबेस जिसका नाम PDB है इसके बारे में चर्चा करेंगे PDB की फुल फाम है प्रोटीन डेटा बैंक यह हमें 3D इसके अलावा यह हमें डिफ्रेंट टूल्स भी प्रोटीन करता है जिने हम अपने प्रोटीन को स्टेडी करने में उप्यूग कर सकते हैं PDB की स्थापना 1971 में Research Collaboratory for Structural Bioinformatics RCSB USA में हुई PDB हमें प्रोटीन का Basic Primary Data प्रोवाइड करता है जो की Secondary Data को डवलप करने में यूज किया जा सकता है PDB का मुख्य उदेश है 3D Structural Details प्रोवाइड करना है जो Globally, Freely Accessible हो PDB का Website Address है www.rcsb.org तो चलिए ओपन करते हैं PDB का Home Page इसके Home Page पर Left Side में Different Options हैं जैसे Deposit, Search, Visualize, Analyze, Download, Learn Right Side में हमें Molecule of the Month दिखाई दे रहा है ये Molecule को Month-Wise Representation देते हैं इसके Search के आधार पर हमें यहाँ एक Search Tab भी मिलता है जिसे हम Use कर सकते हैं अपने Molecule को Search करने में जैसे मैं यहाँ लिखता हूँ Thymosin Beta 9 यह एक Protein है और सबसे पहले इस Protein की Structural Summary open हो जाती है इसका PDB ID है 1HJO इसकी Classification इसके Organism की Details इसका Mutational Work जो की नहीं हुआ है कब Deposit हुआ इसके Authors की Detail Method जो इसमें Use हुआ है वो NMR है इसके बारे में जानकारी है नीचे इसके Published Paper के बारे में जानकारी है जिसमें यह Detail Information दी गई है इसके नीचे हमें Macromolecule जो हमारे Protein है इसकी कितनी Chain है जैसे हमारे Case में यह Monomer है इसकी एक ही Chain है जो की A है इसकी Sequence Length, Organism और Mutation जिस पर Work नहीं हुआ है और इसका Gene ID लिखा है इससे नीचे हमें एक Graphical Representation दिखाई दे रहा है इस Protein का Data PDB में है जो की 1HJO के नाम से है क्योंकि यह Protein Uniprod में भी Available है इसलिए Uniprod की Details भी है और इन दोनों Data में कोई Mismatch नहीं है अगर होता तो इसका भी Indication यहाँ पर होता Hydropathy का मतलब है यह हमें Hydrophilic और Hydrophobic Amino Acid के बारे में जानकारी देता है जैसे यहाँ Blue Bar represent कर रहा है इस Protein में खाली Hydrophilic Amino Acid है और अगर इसमें Pink Bar भी होता तो वो Hydrophobic Amino Acid की Presence represent करता इस Protein में Maximum Disorder है जो Pink Bar से represent हो रहा है यह शायद Hydrophobic Amino Acid की कमी से भी हो सकता है नीचे Disordered Binding Pattern दिख रहा है Maximum Pink Region में इसते भी नीचे इसका Experimental Data है और Last में इसकी पूरी History है Left Side में Initial Submission और Right Side में किस-किस Year में इसका Revision आया है इसके बारे में भी जानकारी है आशा है दी गई जानकारी आपके लिए उप्योगी होगी Next वीडियो में हम PDB में यूज होने वाले इसी प्रोटीन के Different Tabs को Study करेंगे आज का सेशन यहीं तक है इस सीरीज को पूर्ण योगदान देने के लिए मैं आचना मैम का रिदय पूर्वक धन्यवाद देता हूँ आप सब का भी शुक्रिया